नमस्कार, Jyotish ek divya prakash चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे vastu shastra के अनुसार rasoighar कौन सी दिशा में होना चाहिए। vastu shastra के अनुसार rasoighar हमेशा अग्निकोण में रखना चाहिए। दोस्तों, अग्निकोण में rasoighar बनाना सबसे अच्छा माना गया है। इस स्थान में रसोई होने से घर में धन धान्य की वृद्धि होती है तथा घर के सदस्यों का स्वास्थ्य अच्छा रहता है तथा घर के सदस्य स्वस्थ जीवन व्यतीत करते हैं। अग्निकोण vastu shastra में रसोई घर के लिए बड़ा ही शुभ फलदायी है। इसके विपरीत यदि दक्षिण दिशा में रसोई घर बनाने से आर्थिक नुकसान हो सकता है। मन में हमेशा बेचैनी बनी रहती है। कोई भी कार्य समय पर नहीं होता है। घर के सदस्य मानसिक रूप से परेशान रहते हैं। घर के सदस्यों का स्वास्थ्य बार-बार खराब होता है। दक्षिण दिशा को vastu shastra में यम की दिशा कही गई है। साथ ही पूर्व दिशा की बात करें तो पूर्व दिशा में किचन होना अच्छा नहीं माना गया है। फिर भी विकल्प के रूप में इस दिशा का इस्तेमाल रसोई घर के रूप में किया जा सकता है। इस दिशा में रसोई घर होने से पारिवारिक सदस्यों के मध्य स्वभाव में रूखापन आ जाता है। वही एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करना भी बढ़ जाता है। वंश वृद्धि में समस्या तो आती है, साथ ही घर के सभी सदस्य आपसी कलह से परेशान रहते हैं। दोस्तों, ईशान कोण की बात करें तो घर के ईशान कोण में रसोई घर का होना शुभ नहीं होता। रसोई घर की स्थिति घर के सदस्यों के लिए शुभ नहीं मानी गई है। ईशान कोण में रसोई बनाने से निम्न समस्याएं आती है, जैसे खाना बनाने में गृहिणी की रुचि बिल्कुल नहीं होती है, परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य बार-बार खराब होता है, धन की हानि तथा वंश की वृद्धि रुक जाती है। दोस्तों, घर के सदस्यों को मानसिक तनाव तथा स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
इस दिशा में रसोई घर बनाने से बेवजह खर्च बढ़ जाते हैं और दुर्घटनाओं का योग बनता है। अतः भूल कर भी इस दिशा में रसोई घर नहीं बनवाना चाहिए। दोस्तों, उत्तर दिशा की बात करें तो उत्तर दिशा में रसोई घर के लिए अशुभ है। इस स्थान पर रसोई घर आर्थिक नुकसान देता है। इसका मुख्य कारण है कि उत्तर दिशा को धन का स्वामी कुबेर का स्थान माना जाता है। यहाँ पर रसोई घर होने से अग्नि धन को जलाने में समर्थ होती है। इस कारण से यहाँ पर रसोई नहीं बनवानी चाहिए। दोस्तों, vastu shastra के अनुसार अग्नि कोण में रसोई बनाना सबसे अधिक फायदेमंद रहता है। ऐसा करने से घर के सदस्यों का स्वास्थ्य ठीक रहता है, साथ ही धन में वृद्धि होती है। इसके अलावा घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसलिए vastu shastra के अनुसार ही हमें रसोई घर का निर्माण करवाना चाहिए। अगली जानकारी के लिए जुड़े रहें मेरे चैनल Jyotish ek divya prakash से। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।